आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी पकौड़े। इन पकौड़ों की खासियत है कि आप इनको व्रत में या किसी भी टाइम बनाकर खा सकते हैं और ये खाने में इतने टेस्टी होते हैं कि अगर एक बार आपने इनको बनाकर खा लिया तो बार बार आप इसी तरीके से पकौड़ों को बनाकर खाएँगे। चलिए इनको बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे एक कटोरी साबूदाना और इसको हम पैन में डालकर थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। साबूदाना आप छोटा या बड़ा कोई सा भी ले सकते हैं। लो मीडियम फ्लेम पर हम इसको लगातार चलाते हुए पाँच से छः मिनट तक रोस्ट करेंगे। तो लगभग पाँच से छः मिनट हो गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इनको पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे। जब ये पूरी तरीके से ठंडे हो जाएँगे तब हम मिक्सी की सहायता से इनको पीस लेंगे। ध्यान रखिएगा, हमें इनको बिल्कुल बारीक पीसना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इनको बिल्कुल बारीक पीस लिया है। साथ ही हम पंद्रह से बीस मूंगफली के दानों को भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जब मूंगफली के दाने हमारे अच्छे से रोस्ट हो जाएँ, तब हम इनको भी पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे। जब ये पूरी तरीके से ठंडे हो जाएँ, तब हम इनको मिक्सी की सहायता से बारीक पीस लेंगे। तो मूंगफली के दाने भी हमने बिल्कुल बारीक पीस लिए हैं। अब हम अपने पिसे हुए साबूदानों को एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। साथ ही हमने जो मूंगफली के दानों को रोस्ट करके पीस लिया था, उनको भी इसमें ऐड करेंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे तीन हरी मिर्च, जिनको मैंने बारीक काट लिया है। एक छोटी चम्मच दरदरा पिसा हुआ जीरा। अगर आप व्रत में बना रहे हैं और आप अगर जीरा नहीं खाते हैं तो इसमें मत डालिएगा। बारीक कटी हुई हरी धनिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू, जिनको मैंने मैश कर लिया है। स्वाद अनुसार नमक, अगर आप व्रत में बना रहे हैं तो व्रत वाला नमक डालें। अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाएँ। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के आलू, जिनको मैंने छील कर पतले पतले लंबे पीसेस में कट कर लिया है। आप चाहें तो इनको कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा, आलू को हमें दो से तीन बार पानी से अच्छे से धुल लेना है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे 200 ग्राम पनीर, जिसको हमने पहले से ही कद्दूकस कर लिया है। तो सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको लग रहा है कि मिक्सचर अभी थोड़ा सा सूखा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं और पानी डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, मिक्सचर को हमें पतला नहीं करना है। अगर मिक्सचर हमारा पतला हो जाएगा तो हम इसकी बॉल्स नहीं बना पाएँगे। तो अब हम थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और इसको इस तरीके से करते हुए इनकी छोटी छोटी बॉल्स बनाकर तैयार करेंगे। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग इन्हें किसी भी शेप में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम सारी बॉल्स को बनाकर तैयार कर लेंगे। हम अपने तैयार पकौड़ों को फ्राई करेंगे। इसके लिए कढ़ाई में ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। जब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तब हम गैस की फ्लेम को मीडियम हाई कर लेंगे और पकौड़ों को हम इसमें एक एक करके डालेंगे। ध्यान रखिएगा, पकौड़ों को हम एक बार में उतने ही डालेंगे जितने कि ये आराम से पलट जाएँ। को पलटते हुए चारों तरफ़ से अच्छे से सेक लेंगे। बीच में हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि पकौड़ों का कलर चेंज होने लगा है और ये देखने में करारे लगने लगे हैं। तो अब हम इनको ऑयल से निकाल लेंगे। आप इन पकौड़ों को गर्मा गर्म हरी धनिया की चटनी और चाय के साथ सर्व करें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।